एक hip hop promoter बन जाता है एक call boy और आज हम explain करने वाले हैं 3 The Escort मूवी की शुरुवात में हम देखते हैं कि एक show का promotion चल रहा होता है और वहीं Trent नाम का एक लड़का show की tickets भी बेच रहा होता है जिसके बाद हमें पता चलता है कि जो celebrity performer आज perform करने वाला था वो आया ही नहीं को मारने लगता है वो कहता है कि तुमने show के लिए deal sign नहीं की और तुमने मेरे सारे पैसे डुबा दिये और कहता है कि मुझे कल तक मेरे 20,000 dollars चाहिए नहीं तो तुमारे लिए अच्छा नहीं होगा इतना कहकर वो वहां से चला जाता है और ट्रेंट को समझ नहीं आता कि वो क्या करे फिर अगली सुबा ट्रेंट अपने घर जाता है जहां हम उसकी मॉम और डैट को देखते हैं उसके डैट एक डिस्टिक अटर्नी होते हैं और कहते हैं कि तुमारा कॉंसर्ट वाला आइडिया फेल हो गया और अब तुम्हें लौकी पढ़ाई करनी होगी उसी राट ट्रेंट एक कलब में चला जाता है और थोड़ी देर बाद बर्नार्ट के लोग भी वहां आकर उसे मारने लगते हैं थोड़ी देर बाद वहां हम कलब की ओनर काईरिया क को देखते हैं और वो अपने आदमी से कहकर ट्रेंट को बचा लेती है फिर थोड़ी देर बाद काईरिया ट्रेंट के पास जाती है और दोनों बाते करने लगते हैं वो दोनों बाते करते करते बाहर चले जाते हैं और ट्रेंट उसकी बातों से इंप्रेस हो जाता है और का और फिर वो दोनों उसके घर जाकर रोमैंस करते हैं अगली सुबह नेटली ट्रेंट से कहती है कि मेरे हजबन आने वाले है और तुम्हें यहां से जाना होगा वो ट्रेंट को हजार डॉलर्स देती है और तब ट्रेंट को समझ आता है कि असली माजरा क्या है जिसके बाद वो सीधे काईरिया से मिलने जाता है और उस पे गुस्सा हो जाता है कि तुमने मुझसे ये क्या करवाया तो काईरिया कहती है कि क्या तुम्हें नेटली पसंद नहीं आई या तुमने उसके साथ इंजॉई नहीं किया तो trend के पास कहने के लिए कुछ नहीं होता और वो वहाँ से 1000 डॉलर्स लेकर चला जाता है वहाँ से जाने के बाद trend Bernard से मिलता है और कहता है कि मुझे एक week का time चाहिए तुम्हारे पैसे लोटाने के लिए तो Bernard उसे एक week का time देता है और कहता है कि तुम्हें पैसे interest के साथ देने होंगे जिसके लिए trend भी agree कर देता है और अगले scene में हम देखते हैं कि trend फिर से काईरिया से मिलने जाता है और उसे पूरी कहानी बता देता है तो काईरिया कहती है कि मैं तुम्हारी help कर सकती हूँ लेकिन तुम्हें भी वही करना पड़ेगा जो मैं कहूंगी trend के पास कोई option नहीं होता और वो मान जाता है रात को trend काईरिया के बार में काम कर रहा होता है और बरनार्ट भी वहाँ आ जाता है वो कहता है कि क्या इस तरह से तुम मेरे पैसे चुकाओगे बार में काम करके trend उससे कुछ नहीं कहता और वो trend को धमकाने लगता है और इतने में काईरिया भी वहां आ जाती है वो बरनार्ट को अपने साथ अपने आफिस में ले जाती है और फिर थोड़ी देर बाद वो ट्रेंड को बताती है कि मैंने तुम्हारे पैसे चुका दिये है और अब तुम्हें वो पैसे बरनार्ट को नहीं बलकि मुझे देने होंगे फिर अगली राट्ड ट्रेंट बार में काम कर रहा होता है तो वहाँ वो एक लड़की लेना को देखता है जो ट्रेंट को पसंद आ जाती है और वो उससे बाते करने लगता है इतने में एक और लेडी वहां आती है और कहती है कि मुझे काईरिया ने भेजा है Trent समझ जाता है कि उसे क्या करना है और फिर वो दोनों उस लेडी के घर जाकर रोमैंस करने लगते है फिर अगले दिन Trent अपने फ्रेंड से मिलता है जिससे उसे पता चलता है कि बरनाड मर चुका है और किसी ने कल रात को उसका मर्डर कर दिया था ये बाद सुनकर trend को शौक लग जाता है और वो समझ जाता है कि ये काम काईरिया ने ही करवाया होगा अगले दिन से काईरिया trend की ट्रेनिंग शुरू कर देती है और कहती है कि तुम्हें अपने हर कस्टमर्स की नीर्स का ध्यान रखना होगा और उसकी हर तरह की जरूरतों को पूरा करना पड़ेगा जिसके बार ट्रेंट एक एक करके अपने कस्टमर्स से मिलने लगता है और उनके साथ रोमैंस भी करता है फिर कुछ दिनों बाद जब ट्रेंट अपने दोस्त के साथ होता है तो दो पुलिस वाले उससे आकर मिलते हैं वो उससे बरनाट के मर्डर के बारे में पूछताज करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी बॉस काईरिया की बरनाट के साथ हिस्ट्री रही है वो उसे अपना कार्ड दे देते हैं और चले जाते हैं ट्रेंट इस सबसे घबरा जाता है और इसके बारे में पूछने के लिए काईरिया के पास जाता है लेकिन काईरिया काफी रोमैंटिक मूड में होती है और ट्रेंट को रहने के लिए अपना अपार्टमेंट दे देती है जिसके बाद वो दोनों रोमैंस करने लगते हैं और ट्रेंट उससे कुछ नहीं पूछ पाता फिर अगली सुबा ट्रेंट लेना से मिलता है और लेना उसे बताती है कि रेवन मर चुकी है वो कहती है कि उसकी मौट ड्रग ओवरडोस से हुई लेकिन मुझे पता है कि ये काईरिया ने किया है क्योंकि रेवन काम चोड़ना चाती थी और काईरिया को ये पसंद नहीं था उसकी बाते सुनकर ट्रेंट घबरा जाता है और कहता है कि मैं यहां से जा रहा हूँ फिर कुछ दिनों बाद हम देखते हैं कि ट्रेंट का बर्ड़े होता है और आज काईरिया के पास उसके लिए एक सप्राइज गिफ्ट होता है और जैसे ही वो दोनों अंदर जाते हैं तो हम वहां लेना को देखते हैं काईरिया को पता होता है कि ट्रेंट लेना को पसंद करता है और वो लेना को ट्रेंट के साथ रोमैंस करने के लिए ले आती है और फिर वो तीनों एक साथ रोमैंस करने लगते हैं कुछ दिनों बाद ट्रेंट फिर से लेना से मिलने उसके घर जाता है जहां उसे पता चलता है कि लेना पेंटिंग करती है जिससे वो काफी इंप्रेस होता है और कहता है कि इन्हें एक्जिबिशन में लगाना चाहिए और अगर तुम चाहो तो मेरी मॉम तुमारी हेल्प कर सकती है वो दोनों काफी खुश लग रहे होते है और थोड़ी देर बाद रोमैंस करने लगते है अगले दिन जब ट्रेंट एक लेड़ी के साथ कहीं जा रहा होता है तो वो दोनों पुलिस वाले फिर से ट्रेंट के पास आ जाते है वो कहते हैं कि जो कोई भी काईरिया को छोड़ने की बात करता है तुम अच्छे से जानते हो कि उसका क्या हश्र होता है और कहते हैं कि तुम हमें उसके खिलाब सबूत लाकर दो और हम तुमें बचा लेंगे वरना लोगों को पता चलेगा कि एक लॉयर का बेटा जीगोलो है तो उन्हें कैसा लगेगा इतना कहकर वो लोग चले जाते हैं और वहां से ट्रेंट सीधा लेना के पास चला जाता है और दूसरी तरफ काईरिया को भी पता चल जाता है कि ट्रेंट और लेना के बीच चकर चल रहा है फिर अगले दिन जब ट्रेंट अपनी क्लाइंट से मिलने जाता है और जब वो दोनों रोमैंस करने लगते हैं तो उसका पती वहाँ आ जाता है वो गन निकालकर ट्रेंट को एक रूम में लॉक कर देता है और जब ट्रेंट काईरिया को फोन करता है तो उसे पता चल जाता है कि काईरिया नहीं उसे फसाया है वो किसी तरह अपनी जान बचा कर वहां से निकलता है और सीधे लेना के पास चला जाता है और जब वो लेना से मिलता है तो देखता है कि लेना के फेस पर भी एक चोट का निशान है और वो कहती है कि काईरिया ने ही ये काम किया है और उसे हम दोनों के बारे में भी पता चल चुका है इस बात से ट्रेंट गुसा हो जाता है और सीधे जाकर उन दोनों पुलिस वालों से मिलता है वो कहता है कि मैं काईरिया के खिलाब सबूत लाकर तुम्हें दूँगा लेकिन मेरा नाम इसमें कहीं नहीं आना चाहिए और अगर काईरिया जेल गई तो उसका पूरा बिजनस लेना समभलेगी जिसके लिए वो दोनों भी एगरी हो जाते हैं उसके बात ट्रेंट लेना को भी पूरा प्लान बता देता है और प्लान के मताबिक काईरिया के ओफिस चला जाता है और वहां से उसके सारे डॉक्यमेंट्स निकाल लेता है और जब वो डॉक्यमेंट्स लेकर बाहर निकलने लगता है तो काईरिया का आदमी कोईनायक उसे मारने लगता है वो दोनों लड़ने लगते हैं और थोड़ी देर बाद ट्रेंड कोनिया को भी मार देता है इतने में काईरिया भी वहाँ पहुंच जाती है और ट्रेंड को शूट कर देती है वो ट्रेंड पे बहुत गुसा होती है और जैसे ही वो उसे दुबारा शूट करने वाली होती है तभी लेना वहाँ आकर काईडिया को शूट कर देती है फिर कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि ट्रेंट के पैरेंस लेना को सपोर्ट करने के लिए एक आर्ट एक्जिविशन और्गनाईज करते हैं और उसकी पूरी तैयारी ट्रेंट ने ही की होती है थोड़ी देर बाद जब सब लोग पैंटिंग देखने में बिजी होते हैं तो वो दोनों पुलिस वाले भी वहाँ आ जाते हैं जिन में से एक ट्रेंट से बाते करने लगता है और इसके बाद ट्रेंट को सब समझ आने लग गया था वो लेना के पास जाकर पूछता है कि तुम्हें काईरिया की बुक कैसे मिली तो वो ट्रेंट को बताती है कि काईरिया के जाने के बाद किसी को तो बिजनस समालना था तो मैंने सोचा कि मैं क्यू नहीं फिर हमें पता चलता है कि ये सारा प्लाइन लेना नहीं किया था और रेवन और उसके दोस्त को भी लेना नहीं मारा था अपने फेस पर चोट के निशान भी उसने खुद ही कोनियक से बनवाए थे और दोनों पुलिस वाले भी लेना के लिए ही काम कर रहे थे ट्रेंट ये सुनकर गुसा हो जाता है कि लेना ने उसका इस्तिमाल किया था लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कह सकता था क्योंकि लेना उसे बताती है कि तुम्हारे फादर का नाम भी उस ब्लैक बुक में है जो काईरिया के पास थी इतना कहकर लेना वहाँ से चली जाती है और यहीं पर हमारी मूवी भी खत्म हो जाती है दोस्तों आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा हमारे टेलिग्राम चैनल को भी जॉइन कर लीजेगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा थैंक्स पर वाचिंग